नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों कोई आपका बाल भी बाकार नहीं कर पाएगा क्यों दोसों अब शत्रू का भी बाप है आपके शाथ ज्या दोसों आने वाले 24 गंटों के अंदर जो गटनाई आपके शाथ होने वाली है दोसों आप सुनकर यक करेंगे लेकिन दोस्तों में आप शर्वी को यह बात यकिन दिला दे कि आखिर आप कब तक और किसे के जुम शितम को शायति अब होने वाले हैं जियां दोस्तों हम आप शुबी को बिता दें कि आने वाले 24 घंटों के अंदर जो घटनाएं हम आप शुबी को बिताने वाले हैं दोस्तों यकीन कीजिए आपके उनकाल में कई परकार की बड़े चमतकार करने वाले हैं उस्षे पहले दोस्तों जो भी जाई जरू करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और कमेंड बोक्स में सच्चे मंचे जई हनुमान जरूर लेकें बगवान हनुमान जी का शदे वश्रबाद आप शभी को रापत होगा जियां दोस्तों तो आए दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करतें कि बहुती अ माता पिता मनुष्य न जानिये ये तीनों नंद की शूर। यानि तुल्शी को कभी भी ब्रिक्ष न शमझें गाई को कभी पर्शू न शमझना चाहिए और माता पितों को मात्र मनुष्य न शमझें क्यों दोस्तों ये तीनों शाक्षात ब्रह्मा की रूप हैं जिया दोस परश्तिति आ जाए दोस्तों कोई भी आपको हरा नहीं शकता जी दोस्तों तो अगर आपको यह बातें अच्छी लगी हो यह बातों को आप शोंट पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइप ज़रू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लेख दें जयए श्रीकिश को भी आपको मिलने वाली है दोस्तों याश्म में दिन उत्तम होगा खुद को शमर्थ और उड़ जाओन आप महसुस करेंगे अपने पारिविक दैटों का बखोवी निरुआन करने में भी आप सक्षम रहेंगे शादी दोस्तों आप कुछ ऐसे कारी भी याश्म में करेंगे जिससे आपकी राष्मनात्मकता शामने आएंगी घर में शांतान के विवाशमंदी के दियोम की तयारियां जोर सोच से चल सकती है इसको प्रांदोस्तों याश्म में गरापकी शाओ धनी को लेकर बात करें तो दोस्तों याश्म में किसी के दोवारा गलत फेमी उत्पन कर जाओ है इसके आप शाणना रहें सस्राल पक्ष के साथ संबन्ध शाष्म में आप मधरू बना कर रखें यह आपके लिए शायक दोगे इसको ब्रांदोस्तों याश्म में आपके लिए समयोंगी दूस्तों आपको बिता दिन के शुरुआत से ही ठकान मैसू होने के वजश यह भी गुशा भी येश्में बढ़ सकता है दूसरों को भी अपने बातें चाहर करने का होता है इस बात को यह में आपको समझनें के आविश्चता होगी और इसको प्रांदों यह में आपके लिए जो सम रहेंगे दोस्तों आपको बता दें कि मन में चल रही संका तनाव लाबदायक शाविद होंगे आपको बिता दे कि किसी समाजी कारेक्रम में भी भाग लेने का आउशर आपको प्राप्त हो सकता है इसके साथी दोस्तों यश्मे कुछ चुनतियां आपके शामने भी आएंगी लेकिन आप अपने मनोबल से पैस्तितियों का मुकावला भी करने में शक्षम रहेंगे खर्चों की कटोती रखें अनिता आर्तिक शमस्याएं आशकती है नसे जैसी परवर्ति से आप यश्मे दूर रहें तता वहां शावधनी पूर्वक चलाएं दोस्तों ये आपके यश्मे के लिए बहुती मेहत्मुल शावित होंगी तो इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्राण दोस्तों ये श्मे आपके लिए जिम्धारियां का पोज शिश्मे बढ़ सकता है ये श्मे आपको महसुत हो सकता है जिर बातों को बदलने के लिए आप प्रत्ने कर रहे थे दोस्तों उनमें थोड़ी इस्तिरता नजराएंगी जिसके वज़े से आप थोड़े चिंतित भी होशकते हैं विद्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने की ये श्मे अतिया होशकता होंगी आपको कारण विश्यस पर यश्य में आपका ध्यान के दित रहेगा तथा शफल भी आप उनमें रहेंगी नई गारी खरेदने का योग भी परबल बने हुए हैं दोस्तों यश्य में कोई प्रोपकार शुमंदी कार्य में शंपन हो सकते हैं नई नई बातें की जनकरियां आपको प्राप्त होंगी किसी समारो में आपकी विश्यस भूमे का भी रहने वाली है प्रणतों यश्य में किसी कारे में रकावट आने से आपकी सहन सकती जवाव दे सकती है आत्मीशुमंदी धων जायेगा आपको बता दें कि की विवर्त की कारियों में अपना शुमिट प्रवाद से कुछ लोगों के साथ दूरियां बनाए रखना आपके लिए ठीक रहेगा इसको प्रावद्यों को अधिक बैदर बनाने का प्रयाश करें आपको बता दें कि इत्रों का भी पूर्ण सयोग आपके उपर बना रहेगा आर्थिक जती पहले से अधिक शुद्ध रहेगा उत्तम शाहित पढ़ने तथा नए विश्यों पर जानकारी लेने का आपका रूची रहेगा आपको बता दें कि विद्यार्थी का अपने पढ़ाई की प्रति पूर कर सकते हैं बैतर होगा कि इन बातों पर आप ध्यान नो दें और अपने कारियों पर ध्यान को केंदे जखें आपको बता दें कि बेकार की अफवाँ आपके उपर भला शकता है तो दोस्तों इन सबी चीजों से आप दूर रहें और अपने ध्यान पर अपने काम पर ध्यान को केंदे तके इसको प्रांद दोस्तों यहाश्म में आपके लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि जरुष से अधिक वक्त आपका प्रेम्श सम्मरित बातों में ही बिच सकता है रिलेशन सिप को जरुष से अधिक ध्यान देने के वजशे आपके दोवरा किसी महत्मून काम को नरंदाज किया जा सकता है तो दोस्तों यहाश्म में आप इन बातों पर गौर दें और अपने काम को लेकर आप जो है सतक करें अपनी जिवदारियां और व्यक्तिकत बातों को अलग अलग रखने की आपको सुचिक करें दोस्तों यह आपके लिए यह श्मी बहतर शक्त होंगी इसको परान दोस्तों यह श्मी अगर आपकी केरेर को लेकर बात के नर्थाथ आपके ओयाशाय की तो दोस्तों यह काम से सम्मदित डेटलाइन पर अधिक ध्यान देने की इसको प्रांदो से यह शुमे किसे भी वह शाइक कार में दिक्कत आने की उजशे घर के वरिश वर्तियों की शला आप अवशलें यह आपके लिए बहतर होंगी शादे सरकारी कारियों में लाप की प्राप्ति होंगी लाप की शमाहना बन रही है दोस्तों यह शुमे अपने टेक्स लॉन आदिस प्राप्ति पेपर्स को कंप्रेट रखें यह आपके लिए बहतर स्वाइद होंगी इसको प्रांदो से यह शुमे आपके केरेर के लिए जो समय होंगी दोस्तों आपको बता दें यह अधिकारी वर्गशे में त्री पून वईवार रखें यह आपके लाब प्रद रहेगा सोचे वेकार पूरा करने की यही उत्तम शमय है इसको प्रांदोसों यह शुमें अपनी पुरानी गलतियों से सीकर बहतरिन तरीके शे अपने कार्यों को अंजाम देने का शमय होगा आपको बता दें कि आप में हर मुश्किल का सामना करने का समर्थ ही दोस्तों आपको बता दें कि युवाओं को रुजगार समंदी प्रयाशों में शफलता मिलेगा यश्में अपनी मतकंचाओं को पूरा करने की दिसा में आप कदम उठाएं आप इनमें शफल रहेंगे दोस्तों यह सबी बादों पर आपको गौर करना चाहिए तथा आएक श्रोत व्यश्में बढ़ने वाले हैं नोकरी पेशा लोग जिम्यदारी वापिर विश्वास के हर अस्तर पर बहुत बढ़ियां काम करेंगे आपको बता दें यह श्में आपके जो वयोशा है इसके लिए बहुत ही महत्पुन शाब्त होने वाले इसको प्रांती दोस्तों वर्तमार वविशाइक गद्यों का विस्तार करने के लिए जो समय है आपके पास नए आउसर आ सकते नए परस्ताओं आ सकते हैं पिजले कुछ समय से कियेगे निवेश में अतासित लाब मिल देगा शरकारी कारवों में भी विजय हाचिल होगी अगर आप इस टाप आदी बदलना चाहते हैं तो दोस्तों यह समय बिल्कुल सही समय होगा इसको प्राहत दोस्तों यह शुमें अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें अर्थात आपकी पारविरिक जीवन की तो दोस्तों यह शुमें परवार में खुशी और मज मस्तिक का आलम रहेगा किसी ब बता दें कि दोस्तों घर का महौल तो खुश्टों में बना रहेगा बच्चों तथा परवार के श्राद मुरणजन समंधी प्रोग्रैम भी बनेंगे रित्तिदारों के प्रत्ति अपनी जिमेदारियों को भी आप यह में बख़ू भी निम्हा भी पाएंगे इसके साथी दो दोस्तों यह पति-पथ्रमन इभी मदूर्टा बनि देग प्रेम परशंगों में मिलेगी प्रद्स नोकी विजश यह आपके के प्रति लपरवाह नहां रहें यह आपके स्वास यानि हेल्थ के लिएकर बात करें तो दोस्तों येश में स्वास उत्तम रहेगा दोस्तों येश में आपकोने व्यक्तितों को और अधिक निखारने के लिए योगा वयाम डाइटिंग आधिप पर ध्यान देना चाहिए इसको फ्राम दोस्तों येश में आपके स्वास प्लेश दमोंगी दोस्तों आपको बता दें कि मोश्मी बिमारियों शुए आपको परिश्वानी भी थोड़ा सा हो शकता है यह में माता पिदा अथो घर के किसी वरिष्ट वक्ति के श्वास का भी आपको ध्यान रखना बहुत से जर्वी होगा तो दोस्तों यह श्मी इन ब बातों पर ध्यान लखेंगे तो स्वास आपको उत्तम रहेगा